हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। देख रहे हैं jyotish disha satya ki raah, अपने फ्रेंड के साथ, एस्ट्रो फ्रेंड के साथ, हैशटैग एस्ट्रो फ्रेंड। कहीं भी कुछ भी शेयर करना हो तो आपको बस यही लिखना है, हैशटैग एस्ट्रो फ्रेंड। हैशटैग लिखना नहीं है, वो सिंबल होता है ना हैशटैग, वर्ल्ड वाइड हर जगह एक चीज सब जगह मिल जाएगा। विषय मार्मिक, शुभ और सोचनीय और विचारणीय। ये विषय आज हम हर स्त्री के लिए लेकर आए हैं। हमारे जीवन में मां का रोल क्या है ये समझने के लिए सिर्फ दो रिश्ते होते हैं, या तो मां या फिर अकेला बच्चा। हर वो अकेला बच्चा मां के उस रोल को समझता है। एक विडंबना है कि इस विषय पर तो बहुत सारे मूवीज भी बन चुकी हैं, बहुत सारी कहानियां लिखी जा चुकी हैं, बहुत सारे एकांकी नाटक प्रहसन भी हो चुके हैं। एक शब्द आता है सौतेली माँ। हमें पता है हमारे आप सब दर्शकों में से बहुतों के जीवन में ये दंश आया होगा, ये दर्द उन्होंने झेला होगा, ये दर्द उन्होंने पाया होगा। विगत दिनों एक केस इस प्रकार के आए थे। वैसे केसेस तो आते रहते हैं, लेकिन एक केस इस प्रकार का भी आया जहां से थोड़ा सा हम भी विचलित हुए। सौत शब्द से बनता है सौतेली माँ। सौत से सौतेली, सौत ली हुई। सौत शब्द एक स्त्री के स्त्री के निमित्त आता है, क्योंकि उसने किसी स्त्री की जगह लिया है। इंग्लिश में स्टेप मदर कहते हैं।
तो उस मां के अंदर ममत्व क्या बंट जाता है या क्या हो जाता है, ये तो खैर वो जाने, बट कुंडली में चंद्रमा के अथाह पीड़ित होने पर या चतुर्थ भाव के अथाह पीड़ित होने पर यह योग निर्मित होता है। बहुत ध्यानपूर्वक अब इस बातों को समझना होगा और आज जो चीज हम समझाना चाहते हैं उस विषय तक आप सबको पहुंचना होगा। हम विश्वास रखते हैं कि आप सब में से बहुत सारी स्त्रियां, बहुत सारी महिलाएं इस रोल को भी निभा रही होंगी। आज किसी की अर्धांगिनी बनी है जिनकी पत्नी दिवंगत हो चुकी हो या जिनका तलाक हुआ हो, उनसे कोई बच्चा पहले से आपके पति के पास हो और आप उस बच्चे की स्टेप मदर के रूप में आज अपने अपनी जिम्मेदारियों का, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज का निर्वहन कर रही हो। बहुत सारी स्त्रियां ऐसी होंगी, महिलाएं होंगी। लेकिन फर्क क्यों और कैसे, दोनों शब्द, फर्क क्यों और कैसे आता है। जो चीज आप अपने बच्चे के लिए सोचती हैं वही चीज उस दूसरे बच्चे के लिए क्यों नहीं? देखा जाए तो आप उस बच्चे की सबसे बड़ी गुनहगार बनती हैं जिस बच्चे के बाप पर अपना अधिकार जमा लिया है। अगर देखा जाए और हम जैसा कटु सत्यवादी अगर सामने आ जाए तो मैं कहूंगा आपने बच्चे का हक मार लिया, उससे उसका बाप छीन लिया, मैं तो बोलूंगा कर लीजिए जो करना है। आप पक्षपात क्यों और कैसे करती हैं? उसने अपनी मां खोया है और बाप भी आपने छीन लिया। मां को तो भगवान ने छीना और बाप को आप छीन रही हैं। क्या?
समझ से परे है, मेरी तो समझ से परे है, भगवान जाने क्या है, बट मेरी समझ से परे है पूरी तरह से। बच्चा किस तरह से फिर खुद को पालता है, यादों में खो खो करके, खुद को अकेला बना करके, खुद को आइसोलेटेड करके, खुद को खत्म करके। पिता भी जैसे, मैं तो नामर्द कहूंगा ऐसे बापों को, चुल्लू भर पानी लेके नाक रगड़ के मर जाएं। ये मेरी अपनी निजी राय है, हो सकता है कुछ लोगों को गंदा और गलत लग रहा हो, लेकिन जो सच है वो मैं बोलूंगा। मेरा मंच है, मर्यादाओं का निर्वहन मुझे करना आता है, लेकिन जो सच्चाई है उसको स्वीकार करना आपको आना चाहिए। विवाह क्यों किया है? एक पुरुष ने अपनी पत्नी के दिवंगत होने या तलाक होने के बाद एक बच्चे के रहते हुए भी द्वितीय विवाह क्यों किया है किया है? शारीरिक सुख के लिए नहीं, एक पारिवारिक संतुलन के लिए किया है, जहां तक मैं समझता हूं। शारीरिक सुख तो बहुत बड़ी चीज नहीं है एक पुरुष के लिए, लेकिन एक पारिवारिक संतुलन एक बड़ी चीज है। तो उस पारिवारिक संतुलन की व्यवस्था के अंतर्गत अगर वो किसी स्त्री को अर्धांगिनी बना करके पुनः ले आया है, तो एक सम्यक व्यवस्था रहे ना, एक संतुलित व्यवस्था रहे। और आप आते ही एकाधिकार हो सकता है, हो सकता है कि तमाम सारे पहलू हों सिक्के के, बट कई बार कुछ बच्चे भी होते हैं जो स्टेप मदर को मदर मान नहीं पाते हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं हार्टली। लेकिन यहां भी मैं एक बात ले आता हूं कि वो जो स्त्री आई है वो स्त्री ज्यादा मैच्योर है, वो बच्चा बच्चा होगा, हो सकता है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि 30-35 साल का कोई बच्चा प्रौढ़ हो गया तो पुनः उसके पिता शादी कर सकते हैं। एक्सेप्शनल केसेस छोड़ दिया जाए। 5-6 वर्ष तक का बच्चा होता है, घर वाले दबाव बनाते हैं, पुरुष के ऊपर दबाव पड़ता है और वो पुनः विवाह करता है। एक व्यवस्था सामाजिक स्वीकृति के अंतर्गत हम इस चीज को तरजीह देते हैं, प्रॉपर तरीके से देते हैं।
बट जब एक महिला उस घर में प्रवेश कर गई तो अब वो महिला पत्नी बनी और एक बच्चा जो पहले से था उसकी मां बनी। लेकिन इस व्यवस्था के अंतर्गत फिर वो मां का ममत्व तो कहां चला जाता है, ये समझ से परे है। चलिए हम प्रार्थना करते हैं ईश्वर से। हमने एक क्वेश्चन छोड़ दिया आप लोगों पर, ऐसी तमाम स्त्रियों पर जो इस समय उस प्रकार की भूमिकाओं को निभा रही हैं, कि विचार करिएगा। और ऐसे समस्त बच्चों को हम बहुत सारा प्यार दे रहे हैं। ईश्वर मेरी भी खुशियां आप सब तक पहुंचाए। आप लोग हमेशा खुश रहें, आप लोग प्रसन्न रहें, आप लोग हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। और जो भी बन सकेगा ऐसे बच्चों के लिए कहीं से भी, never feel alone. I myself always with you in your heart, always, her second, हर क्षण, हर लम्हा दिलों पे राज करेंगे हम आपके, कभी आपको अकेला नहीं होने देंगे। खुश रहिएगा, प्रसन्न रहिएगा। और एक छोटा सा उपाय बताते हैं ऐसे समस्त बच्चों के लिए जो आज मातृत्व सुख से हीन है। एक बेहतरीन सा प्रयोग ले लीजिए, कभी आपको माँ की कमी नहीं खलेगी। कोई भी छोटी सी चीज आप अपने माँ की, कपड़ा, फोटो, चूड़ी, बिछुआ, कुछ भी माँ का प्रयोग किया हुआ कोई भी एक वस्तु लीजिए। पूनम की रात पूरी रात उसको गंगा जल में भिगो के रखिए और सुबह उसे एक सफेद रेशम के कपड़े में लपेट कर या कागज में ही लपेट लीजिए। आप छोटे बच्चे हैं तो कागज में ही लपेट करके अपने पास रख लीजिए। Stepmother कैसी भी हो, कैसी भी हो, आपकी माँ है, आप माँ भाव से उनकी सेवा करिए, उनका आशीर्वाद लीजिए। वो जो करेंगी भगवान देख रहा है, आपके ऊपर बैठी माँ देख रही है, उनको अपने किए का असर दिखेगा। आप खुश रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे, हंसते रहेंगे, गुनगुनाते रहेंगे। एक सामाजिक विषय था ये, इसलिए इस विषय को लेकर आना अनिवार्य था। और मैं बार बार स्त्रियों से यही कहूंगा कि आप पूजनीय कुछ विशेष गुणों के कारण होती हैं। आप नारी हैं, आपके शरीर में नारी वाले अंग हैं, इसलिए आप पूजनीय और वंदनीय नहीं हैं। आपके अंदर के गुणों के कारण आप पूजनीय और वंदनीय होती हैं। जिस पल आप उन गुणों को खत्म कर देंगी, वो ममता, वो ममता का आंचल, वो दया, वो सहिष्णुता, वो खत्म कर देंगी, फिर आपके अंदर पूजने योग्य बचेगा क्या? क्या बचेगा? आप स्त्री हैं तो इसलिए पूजा जाएगा नहीं।
<laughs> नहीं नहीं, शूर्पणखा भी थी, है ना, याद है? पूजा गया था क्या? महिला ही तो थी। पूतना भी थी, पूजा गया था क्या? महिला ही तो थी। सोचिएगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबकी इस खास प्यार के लिए और उन समस्त हमारे नौनिहालों के लिए, बच्चों के लिए खूब सारा ढेर सारा आशीर्वाद और प्यार। खुश रहिएगा, प्रसन्न रहिएगा, हंसते रहिएगा। फिलहाल के लिए अपने इस दोस्त को अनुमति दीजिएगा। नमस्कार। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.